हर बड़ी चुनौती अपने साथ कुछ अवसर भी लेकर आती है, लेकिन जब बात तालिबान, उसकी सरकार, उसके समर्थन को लेकर जुड़ी हुई हो तो वेट एंड वॉच की स्थिति में है हिंदुस्तान। आगे किस तरह के कदम बढ़ाए जाएंगे सर्वदलीय बैठक में फिलहाल यह निर्णय लिया गया है कि वेट एंड वॉच, उसके बाद ही कोई फैसला इस मुद्दे पर लिया जाएगा। लेकिन आतंकवाद या उस तरह के संगठन को कभी भी हिंदुस्तान ने समर्थन नहीं दिया है। इसी वजह से हिंदुस्तान का रुख अपने आप में काफी ज्यादा अहम हो जाता है। इन सब के बीच अफगानिस्तान के मुद्दे पर सर्वदलीय बैठक में आज विपक्ष सरकार के साथ खड़ा नजर आया, लेकिन असदुद्दीन Owaisi ने कुछ सवाल उठा दिए हैं। उनके सवाल सुन लेते हैं, उसके बाद चर्चा में आगे बढ़ेंगे।
हमारे साथ बातचीत करने के लिए Owaisi साहब, Owaisi जी, आज जो मीटिंग हुई है, भारत सरकार ने सर्वदलीय बैठक बुलाई Afghanistan के मामले को लेकर, क्या आपकी जो शंकाएं थीं उसको निजात मिली और आपने क्या-क्या सवाल उठाए?
नहीं नहीं नहीं, हमने जिन जो सवाल उठाए थे उसका कोई जवाब सरकार ने नहीं दिया। मीटिंग बड़ी लंबी रही, प्रेजेंटेशन दिया गया, उस प्रेजेंटेशन कॉपी दी गई, जितने सवालात उठाए उसका जवाब गोल गोल मोल करके दिया गया, मगर जो हम सवाल उठाए उसका हमको जवाब मिलना था, नहीं मिला। मिसाल के तौर पर हमने ये पूछा कि भारत सरकार के पास कंटिजेंसी प्लान क्यों नहीं था इवैक्यूएशन का, और इतनी तकलीफ हमको क्यों हो रही है। आ, हमने ये पूछा कि हमने 200 एम्बेसी के स्टाफ को हमारे क्यों ला लिए, आप थोड़ा स्टाफ का प्रेजेंस काबुल एयरपोर्ट पर मेंटेन कर, जैसा, जैसा नेटो ने और यूएस ने किया। हमने अफगानी नेशनल जो हमारे एम्बेसी में काम करते थे उनको क्यों छोड़कर आ गए, उनको क्यों नहीं लाया आपने। और अमेरिका से हमारा क्या कोऑपरेशन है? जब अमेरिका के सेक्रेटरी ऑफ स्टेट भारत आए थे तो पार्लियामेंट में जयशंकर साहब ने बयान दिया था कि India and US on the same page. ये कौन सा सेम पेज है भाई? ग्रीन जोन से अमेरिका जाता है तो भारत को नहीं कहता है। अमेरिका अपने चिनुक्स नहीं देता हमारे एम्बेसी के स्टाफ को और भारत के नेशनल्स को इवैक्यूएट करने के लिए। तो ये कौन सा, कौन सा हमारा कोऑपरेशन है?
तो ये तमाम तरह के सवाल असदुद्दीन Owaisi की ओर से उठाए जा रहे हैं। लेकिन संबित पात्रा जी, एक बार फिर से आपका रुख करते हुए देखिए, Afghanistan के और तालिबानी शासन के मुद्दे पर थोड़ा और आगे बढ़ते हुए मौजूदा जिस तरह की स्थिति है, तालिबान के प्रवक्ता की ओर से बयान सामने आया है कि पाकिस्तान मेरे दूसरे घर जैसा है। पाकिस्तान में पीटीआई की नेता कह रही हैं कि तालिबान तो हमारा दोस्त है और वो कश्मीर फतह करके पाकिस्तान को दे देगा। यानी कि स्थिति ऐसी नहीं है कि हम बहुत ज्यादा और लंबे वक्त तक वेट एंड वॉच की स्थिति में रहें, क्योंकि यहां पर तो दूसरे ही खिचड़ी पकने लगी है। ऐसे में क्या करेगी सरकार?
देखिए चित्रा जी, यहाँ हम पांच लोग बैठे हैं जिसमें काफी सीनियर लोग भी हैं। मैं, मेरा मानना है कि हम पांचों की बुद्धि से जो आज सैंतीस लोग बैठे थे और जो सरकार होती है उनकी बुद्धि काफी अधिक है। इन चीजों से सरकार भी अवगत है कि इस प्रकार की परिस्थिति Afghanistan में है, इस प्रकार पाकिस्तान का आतंक भी हो सकता है और उसका एक वनरेबिलिटी है। तभी तो जयशंकर जी ने यूएनएससी में जाके पाकिस्तान के आतंक, एलईटी और जेईएम के बारे में स्पष्टता के साथ और एक, अ, समग्रता के साथ अपने विषय को रखा।
मगर सारा कुछ पब्लिकली कहा नहीं जाता है। बार बार पूछा जा रहा है कि कौन सा लास्ट डेट होगा जब हिंदुस्तानी वापस आ जाएंगे हिंदुस्तान, कहां कहां हिंदुस्तानी है, वहां कैसे हम लेके आएंगे, कितनी संख्या में वहां हिंदुस्तानी है। चित्रा जी, कुछ बातें पब्लिकली नहीं बोलनी होती है। सपोज करिए सौ हिंदुस्तानियों को एक ठिकाने पर हिंदुस्तान ने रखा हुआ है काबुल में, एक अफसर को भी वहां रखा हुआ है, तो क्या हिंदुस्तान की सरकार यहां डिक्लेयर करेगी कि फलाने मार्केट के फलाने बिल्डिंग में हमने सौ हिंदुस्तानियों को रखा हुआ है, परसों के दिन हम उनको इवैक्यूएट करेंगे? बिल्कुल नहीं करना चाहिए और बताना भी नहीं चाहिए कितनी संख्या बाकी है, किस दिन कौन सी कंटिजेंसी प्लान है। अगर वो कंटिजेंसी प्लान अभी से हम डिक्लेयर करना टीवी पे शुरू कर दें तो वही होगा जो आप याद करिए करगिल के युद्ध के समय कुछ लोग जाके वहां कैमरा लेके दिखाते थे कि देखो यहां हमारे आर्मी के लोग खड़े हैं, यहां पर हमारी टैंकर खड़ी है, तो उसका नतीजा क्या हुआ?
हम्म।
उसका नतीजा हुआ कि इसका फायदा पाकिस्तान उठाता था। आप याद करिए छब्बीस ग्यारह के समय भी जो हमारे कमांडो उतरी थी होटल के अंदर, तो ये सारा जब लाइव टेलीकास्ट होने लगा तो अंदर जो आतंकवादी थे उनको लाभ हुआ।
आ रही सुप्रिया जी। हम्म।
तो ये चीजें टीवी पे डिस्कस नहीं होता है कि मुझे आके टीएमसी का प्रवक्ता पूछेगा कि बताइए कौन से दिन आप कितना इवैक्यूएशन करेंगे, और मैं बताना शुरू कर दूंगा कि उनतीस तारीख को बीस भारतीय आ जाएंगे और फिर तीस तारीख को इतना होगा, इकतीस तारीख को इतना होगा। दो चार और प्रश्न पूछे गए थे, मैं एक साथ में जवाब देता हूं। देखिए, यहां पर टीएमसी के प्रवक्ता ने कहा वनरेबिलिटी है इंडिया का, इसलिए भारत की सरकार क्या कर रही है। देखिए, भारत की सरकार तो करेगी, मगर मैं भी आज मुझे मौका मिला है, दोनों मेरे भाई बहन यहां मौजूद है, मैं उनको भी एक एडवाइस, अनसॉलिसिटेड एडवाइस दूंगा कि ये जो तुष्टिकरण की राजनीति है, आप रोहिंग्यान्स को कल से, ये जो घुसपैठिए हैं बांग्लादेश से भी, उनको आप सीने से लगा के मत रखिए वोट बैंक की पॉलिटिक्स के कारण, उसके कारण वनरेबिलिटी बढ़ती है। दूसरा है, हमारे सिद्धू साहब के जो एडवाइजर हैं वो कह रहे हैं कश्मीर हमारा हिस्सा ही नहीं है देश का, वो कह रहे हैं कि पाकिस्तान से हमें कोई क्रिटिसिज्म करना ही नहीं चाहिए, तो उससे भी वनरेबिलिटी बढ़ती है।
ठीक है।
ये सारी चीजों को हमें समग्रता में देखना होगा।